दोनों ही हाथों पे लगें हैं कीड़े देखिए हमारा चागु एक हाथों पे कीड़े को निकाला और देखिए दूसरे भी हाथों वाला कीड़ा बिल्कुल ही निकल चुका है और ये खोल वाले कीड़े भी कट चुके हैं और ये दूसरे हाथों पे लगें हुए कीड़े भी निकल चुके हैं हमारा सिकंचा वाला चागु था जो कि ब्लैक वाले कीड़े को रिमू किया और दूसरे भी हाथ पे लगें हुए ब्लैक वाले कीड़े को रिबू किया और ट्राइफोफोबिया वाला कीड़ा भी निकला और देखिए छोटे-छोटे मैंगोर्स वाले कीड़े भी रिमू हो चुके हैं हैं वाले चाकु से और देखिए हमारा रुटी लवला चाकु भी से तरीके से काटा और ये ट्राइफोबिया वाले कीड़े भी निकल चुके हैं भी मैंगोर्स वाले कीड़े को निकलेंगे तो देखिए मैंगोर्स वाले कीड़े बहुत ज्यादा निकले और ये भी मैंगोर्स वाले कीड़ा भी बिल्कुल भी रिमू हो चुका है और ये भी ट्राइफोबिया वाले कीड़ा था जो कि रिमू हुआ और ये भी ट्राइफोबिया वाले बड़ा वाले कीड़ा था आगे गोल्डर वाले चाकु जो कि देखिए मैंगोर्स वाले कीड़े को रिमूव कर चुका है और ये भी बड़े वाले मैंगोर्स वाले कीड़े रिमूव हुए गुल्डेन वाले चाकू से और हमारा पत्र वाला चाकू भी मूव वाले कीड़े के निकाला और दूसरी से साइज पे भी निकाल चुका है पूरी तरह आगे मारा तो देखिए दवा लग चुका है और दोनों हैंड पे हम लोगों ने दवा लगा दिया है आगे हमारा कॉटन बोल रूई और हम लोग अब टाइमर चलाएंगे बहुत ही सेप तरीके से तो टाइमर चल चुका है और आप तो देख सकते हैं दोनों ही हैंड का ट्रीटमेस एनिमेशन हो जिया है सेप तरीके से गिनोने टाप की कीडे जो की देखे ट्राइफोपोविया वाले कीडे हैं हम लोग उने बहुत ही सेप तरीके से रिमूओ किया ट्राइफोपोविया वाले कीडे को और ये फंगल वाला कीड़ा भी कटके निकल चुका है और ये दूसरा वाला फंगल वाला कीड़ा ये भी सेप तरीके से निकल चुका है और ये बड़ा वाला कीड़ा देखे एक ही बार में काड़ की निकल दिया हमारा बड़ा वाला चाकु ने और देखे दात वाले कीड़े भी ये वालसम तरीके से कटके रिमूव हो चुके हैं और ये कुछली जुली जी वाली कीड़े थे जो कि ये भी सेप तरीके से रिमूव हो चुके हैं और देखे हमारा रेड़ा वाला कीड़ा एक ही बार में निकल चुका है पूरी तरह और ये हमारा हैंड वाला सागू बहुत ही सेप तरीके से कुछ कीड़े को निकाल दिया है और ये चोटे-चोटे मैंगोर्स वाली कीड़े भी एक ही जटके में कटके निकल चुके हैं और ये ब्लैक वाले ट्राइफोफोबिया ये भी सेप तरीके से कट चुके हैं पूरी तरह और देखिए हमारा सिलवर वाला चाकू भी सेप तरीके से काट आप बड़े वाले कीड़े को और ये होल वाले ट्राइफोफोबिया ये भी सेप तरीके से कटके रिमूव हुए और देखिए बड़े वाले फंगल भी सेप तरीके से निकल चुके हैं पूरी तरह और ये छोटी छोटी ट्राइफोफोबिया उलियों लगे थे तो उलियों वाला कीड़ा भी सेप तरीके से रिमूव हो चुका है आगे हमारा बड़ा बड़ा चाकू और चीटियों सही ट्राइफोफोबिया वारे कीड़े को काट की निकाल दिया हम लोग अब इस पर दवा लगा देते हैं तो फानिली दवाई लग चुकी है ओसम तरीके से और आगे हमारा कॉर्टन बूल रूई और हम लोग अब टाइमर चलाएंगे तो हमारा टाइमर चल तो देखिए हमारा चाकू बहुत ही घिनोले टाइब की कीड़े को काट कर रिमूग किया है आगे हम दूसरा चाकू और देखिए आप वाले कीड़े को बहुत ही सेब तरीके से रिमूग कर चुका है बुरी तरे और यह ट्राइब अपोबिया वाले कीड़े भी निकल चुके हैं एक ही बार में और देखिए चीटी के पुरी ही घवत लग गए थे पुरी हैंड पे इसको भी रिमूग की हम लोगों ने और देखिए ट्राइफोफोबिया वाले कीड़े देखिए सेब तरीके से रेबू हुए और सब तरीके से और यह फंगल वाले कीड़े थे जो कि यह भी सेब तरीके से रिमूग हो चुके हैं पूरी तरह और यह होल वाले ट्राइफोफोबिया थे जो कि यह भी सेब तरीके से कट के निकल गए पूरे के पूरे और देखिए हमारा गॉल्डर वाले चाकू बहुत ही सेब तरीके से जीडियों को कट के निकाला और देखिए यह भी ट्राइफोफोबिया वाले कीड़े हैं चो कि यह भी सेब तरीके से रिमूग हो चुके हैं और देखिए ब्लैक वाले कीड़े भी निकल चुके हैं एक ही बार में मारा पत्रल रचाकू काट के निकाला और यह चोटे चोटे थे ट्राइफोबिया वाले कीड़े यह भी निकल चुके हैं रिमूग हुए और यह भी ट्राइफोबिया वाले कीड़े सेब तरीके से कटके रिमूग हुए और देखिए हम लोग दवा लगा देते हैं इसके पूरे हैंड पे तो देखिए दवाई लग चुकी है बहुत ही सेब तरीके से और आगे हमारा कॉटन गोल्ड रोई और हम लोग अब टाइमर चला देंगे तो देखिए हमारा टाइमर चल रहा है और फारे लेंट पे लग गए हैं बहुत ही चादा तगड़े कीड़े और देखिए हमारा चाकू बहुत ही खाता नाक वाले कीड़े को बहुत ही सेब तरीके से काट की निकाला आगे पत्रोला चाकू जो कि देखिए थोड़े बहुत लिज़लीजी वाले कीड़े को काट की निकाला एक ही सिकेंड में अभी ये हमारा चंग्रा वाला थोड़ा चाकू था जो कि बहुत ही सेब तरीके से काटा कुछ कीड़े को और हमारा हैंड वाला चाकू होल वाले कीड़े को सिप तरीके से काट की निकाल दिया है और देखिए बाल वाले कीड़े हैं जो की बहुत ही हैं पर लग जाते हैं पूरे के पूरे और ये कुछ ट्राइप ओपोबिया वाले कीड़े थे जो कि बहुत ही जादा गिड़ोडे होते हैं तो देखिए हमारा रिती लवला चाकू बहुत ही सेब तरीके से फंगल वाले कीड़े को काट की निकाल दिया है अभी ये मैंगोर्स वाले कीड़े हैं जो कि हम लोग बहुती सेप तरीके से इसको रिमो करेंगे एक ही बार बे तो देखिए हमारा मैंगोर्स भी कटके निकल चुका है बहुती आसम तरीके से और ये अब ट्राइपोपोपीया वाले कीड़े को हम लोग काटेंगे अब देखिए ट्राइपोपोपीया वाला कीड़ा पूरा का पूरा कटके निकल चुका है और इसके हैंट पर लगे हुए खिनावने टाइपी कीड़े को निकाल दिया हम लोग ने और ये बहुत ही चाहता खाता नाक वाला कीड़ा था ये भी सेब तरीके से कट चुका है और ये ब्लैक वाले कीड़ों को हम लोग सेब तरीके से काट के निकालेंगे और देखे ब्लैक वाला कीड़ा सेब तरीके से कट के निकल चुका है और ये होल वाल राइफो भोविया वाला कीड़ा था ये भी से तरीके से कटके निकल गया है और ये कुछ चालीदार वाले कीड़े थे ये भी कटके निकल चुके है हमारा आगया प्यारा वाला दवा तो दीखे प्यारा सा दवा हम लोग लगा देते हैं दोड़ों तरफ लग चुके हैं दबा और आगे हमारा कॉटन बूल रूई और हम लोग अब टाइमर चला देते हैं और टाइमर चलाने के बाद हम लोग देखेंगे हमारा फाइनल एजट क्या निकलता है तो फाइनल बहुत ही ज्यादा कीड़े लग गए हैं तो देर कि हम लोगने आख मौले कीड़े को निकाल दिया काट के एक वार में आगे हमारा चिम्टी और यह रेड़ली खीड़ें को कैड़ेगा और दिखे बहुती सेफ तरीके से निकाली गए इसको एक एक करके और ये दूसरे वाले रेट को पकड़ा और इसको भी दिखे सेफ तरीके से निकाल चुका है अब ये तीसरे वाले कीड़े को पकड़ा और इसको भी दिखे सेफ तरीके से फेक चुका है बहुती ओसम और लुक तरीके से आगया हमारा छोटा वाला चाकू यह भी आई वाले कीड़े को बहुती सेफ तरीके से निकाल चुका है काट के पूरा का पूरा आगया हमारा हैंड वाला चाकू और ये देखे हैंड वाला चाकू बहुती ओसम तरीके से कुछ कीड़े को रिमू किया एक ही बार में और ये देखे कुछ टाइप ओप वह वाले कीड़े थे जो कि ये भी कटके निकल चुके हैं एक ही बार में और ये कुछ देखिए ट्राइप ओब वह वाले ये भी ब्लैक वाले कीड़े थे जो कि ये भी कट चुके और ये कुछ गिनोरे टाइप की कीड़े हैं जो कि ये भी सेब तरीके से कर जो कि अभी हम लोग मस्तिस वाले कीड़े को रिकालेंगे तो देखिए मस्तिस को वाले कीड़े एक ही बार में कट के निकल चुके हैं और ये ट्राइप ओपोविया वाले कीड़े हैं जो कि ये भी सेब तरीके सिकट के निकलें और ये कुछ कीड़े थे जो कि ख़दा नाक होते हैं हैं पर लगने की वज़े से तो देखिए हम लोग पूरा का पूरा डीप क्लिंग करेंगे इसके पूरे ही हैंड का आगे हमारा बड़ा वाला चाकू और देखिए इस वाले ट्राइफ और वोबिया को इसको भी निकाल दिया है पूरा का पूरा काट के एक ही बार में रिबू किया और ये देखिए फिंगर्स वाले कीड़ों को भी बहुती सेब तरीके से काट के निकाल चुका है आगे हमारा दवा तो देखिए घौल हो गए थे इसके पूरे हेंड पे और देखिए हमारा द दवा भी लगा के चला गया आगे हमारा कॉटन फूल ड़ी अब हम लोग इस पे टाइमर चलाएंगे जोंकि देखें कि सथिक से किसे फिनिस हुआ कि यह नहीं तो देखें टाइमर चल चुका है यह हैंड पर लग गए हैं कीड़े हम रिमूव करेंगे आज तो हमारा पत्र राच्छा को फिंगर्स वाले कीड़े को रिमूव किया और यह भी फिंगर्स वाले कीड़े थे जो कि यह भी रिमू हो चुके हैं एकी बार में और यह जाखों वाले कीड़े भी रिमू हुए बहुत इस तरीके से और यह गिनोरे टाप कीड़े भी रिमू हुए बहुत ही सेब तरीके से और यह भी कुछ गिनोरे टाप कीड़े थे जो कि यह भी रिमू हो चुके हैं सेब तरीके से तो दीके फिंगर्स पे लगे थे बहुत ही पिंपल्स उसको हम लोग ने निकाला कटके और अभी यह हैंड पर लग चुके हैं कीड़े जो कि हम लोग रिमू कर देंगे पूरे के पूरे कीड़े को तो फाइनले देखिए बहुत सारे कीड़े को हम लोग ने रिमू किया और यह भी कुछ कीड़े थे जो कि यह भी रिमू हो चुके हैं और यह बीन्स वाले कीड़े को भी हम लोग ने रिमू किया और देखिए हैंड पर बहुत सारे कीड़े थे वह भी रिमू हुए और यह रिट वाले की नोड़े टाइप की कीड़े थे यह भी रिमू हो चुके हैं तो देखिए काफी हद तक हम लोग ने ट्रीट्मिन कर दिया है भी थोड़े बहुत कीड़े बच्चे हैं और यह होल वाले भी कीड़े रिमू हो चुके हैं तो आगे हमारा दवा तो देखिए दवाई बहुत ही से तरीके से लग चुकी है पूरी की पूरी और आगे हमारा कॉटर मूल रोई तो टाइमर हम लोग चल दे देते हैं तो फालली टाइर बर चल चुका है अभी देखिए ठी टी बर जीरो तो तो देख लेगे हैं